बोलो श्री Prannath प्यारे की, बोलो श्री Satguru महाराज की। श्री महामत कहे ए मोमिनो, करू मूल स्वरूप बरनन। मेहर करी मासुक ने, लीजो रूह के अंतस करन, लीजो रूह के अंतस्करण। श्री राज्य को श्रृंगार दूसरो मंगलाचरण। अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, तुम आए करो आराम। Pranam Ji सुंदर साथ जी, प्राणाधार सुंदर साथ जी। अभी अभी हमने श्रवण जी के द्वारा सुमधुर स्वर में इसी वाणी का गायन सुना। सागर ग्रंथ है, सागर ग्रंथ का आठवां प्रकरण श्री राज्य का श्रृंगार है और उस श्रृंगार का भी मंगलाचरण। मंगलाचरण चरण का तात्पर्य ये होता है कि किसी भी प्रकार का शुभ कर्म यदि हमें करना है तो उससे पहले जो प्रार्थना की जाती है कि हम जो कार्य करने जा रहे हैं वह सफल हो, वह पूर्ण हो सके। जिस मनोरथ के पीछे हम प्रयास कर रहे हैं वह उस मनोरथ की सिद्धि हो। उस प्रार्थना को मंगलाचरण कहा जाता है कि जो हम कार्य करने जा रहे हैं वह मंगलमय तरीके से संपूर्ण हो। अब जैसा कि एक हिंदी भाषा में कहावत कही जाती है, जैसी देवता वैसी पूजा। देवता जैसा होगा पूजा भी वैसे की जाएगी। इसी तरह से हम जिस तरह का फल चाहते हैं परिश्रम भी उसी तरह से करना पड़ेगा और मंगलाचरण का स्तर भी वैसा ही होगा। अगर हमें सामान्य कार्य करना है कोई, तो छोटे से कार्य के लिए प्रधानमंत्री से गुहार लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, वो किसी छोटे कर्मचारी से ही हो जाता है।
और अगर बड़ा काम संपन्न करना हो तो बड़े स्तर पर हमें प्रार्थना करनी पड़ती है, गुहार लगानी पड़ती है। प्रसंग चल रहा है राज्य के श्रृंगार के वर्णन का, तो मंगलाचरण भी वैसे ही भाव से होगा, उसी समर्पण के साथ में होगा और उसी प्रेम के साथ में होगा। अब चूंकि राज्य के श्रृंगार का वर्णन होना है आगे, तो वह श्रृंगार जहां विराजमान है, कहां पर? इंद्रावती जी कह रही हैं कि अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, आपका धाम, घर, स्थान, निवास, कुछ भी समझ लीजिए, वह कहीं और नहीं बल्कि मेरे दिल में है, मेरे हृदय में है। इसलिए हम हमारे प्रियतम अक्षरातीत श्री राज जी को प्राणेश्वर कहते हैं, हृदयेश्वर कहते हैं कि आप हमारे हृदय के स्वामी हैं, आप हमारे प्राण के स्वामी हैं। तो इसीलिए इंद्रावती जी कह रही हैं कि आपका जो धाम है वो मेरा दिल है। यदि संपूर्ण विश्व के जितने भी मनुष्य हैं इस एक बात को समझ जाएं कि परब्रह्म का स्थान, परब्रह्म का धाम, निवास हमारे हृदय में ही है, तो धर्म के नाम के जितने भी झगड़े हैं वो सारे समाप्त हो जाएंगे। आज दुनिया में जो सबसे बड़ा झगड़ा है वो धर्म का ही है। Hindu, मुस्लिम, ईसाई, विशेष रूप से ये तीन बड़े संप्रदाय कहे जाते हैं और फिर उनकी विभिन्न शाखाएं हैं। यदि सभी एक विषय में एक मत हो जाएं, क्योंकि झगड़ा कहाँ होता है? जहां दो मत हो। जहां किसी एक विषय में एक मत होने की संभावना है तो वो ये है कि परब्रह्म हमारे हृदय रूपी धाम में विराजमान है। चाहे आप कते परंपरा को देख लीजिए, कुरान में स्पष्ट रूप से कहा है कल्बे मोमिनिन अर्श अस्त। मोमिनिन किसको कहते हैं? मोमिन का अर्थ है ब्रह्ममुनि अर्थात रूह, आत्मा, ब्रह्म सृष्टि, और मोमिनिन अर्थात बहुवचन में है। कल्ब कहते हैं दिल को, हृदय को, कि मोमिनों का जो हृदय है वही अर्श है, ऐसा कुरान का कथन है। तो कते परंपरा में देख लिया हमने, और जब हम गीता देखते हैं, गीता में कृष्ण जी कहते हैं ईश्वर सर्वभूतानां हृदय देशे अर्जुन तिष्ठति, कि हे अर्जुन, ईश्वर सभी प्राणियों के हृदय में निवास करता है।
कबीर जी ने बहुत ही सुंदर शब्दों में कहा कि मोको कहाँ ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में। मुझे ढूंढने के लिए कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है। ना तीर्थ में हूं मैं, ना मूरत में हूं, ना काबा में हूं, ना कैलाश में हूं। मैं कहां पर हूं? कहते हैं खोजी होए तो तुरंत ही मिलूं सब श्वासन की श्वास में। कबीर जी ने कहा कि यदि कोई सच्चा खोजी होगा तो परमात्मा को अपने हृदय में देखेगा और तब ऐसा लगेगा, क्योंकि हम क्या कहते हैं शाहरग। शाहरग का मतलब होता है प्राण नली, और प्राण नली का मतलब वह नली, वह नस जिससे हम प्राणवायु को अंदर की तरफ लेते हैं। तो उसी को कबीर जी ने कहा कि खोजी होए तो तुरंत ही मिलूं सब श्वासन की श्वास में, हमारी श्वास की नली से भी वह नज़दीक है। इसीलिए उसको कहा अर्श तुम्हारा मेरा दिल है। कि इंद्रावती जी का कथन है ये। अभी हम इसको गा रहे हैं, सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, समझा भी रहे हैं, लेकिन अभी हम उस अवस्था में नहीं पहुंचे। गाना अलग चीज है, इसको सुनना और कहना कि हृदय, हमारा हृदय ही आपका धाम है, यहाँ पर आकर के तुम आए करो आराम, इस मेरे हृदय रूपी धाम में आप विराजमान हो जाइए, कहना तो सरल है, लेकिन हृदय को धाम बनाने में सारी मशक्कत है। एक बोलचाल की भाषा में, क्योंकि अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, ये समर्पण की पराकाष्ठा है। जब हम किसी के घर में जाते हैं ना अतिथि के रूप में, या कोई हमारे घर में आता है, तो हम बोलचाल में औपचारिकतावश ये कह देते हैं कि इसको अपना ही घर समझिए, ये जो घर है वो आपका ही है। जैसे इंद्रावती जी कह रही हैं अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, हम कहते हैं कि इसको अपना ही घर समझिए, लेकिन हमारे घर से वह मेहमान कोई सामान उठा के लेके जाना चाहे जो आपका कीमती हो। अब थोड़ी देर पहले आपने कहा था कि इसको अपना ही घर समझिए, वो शब्दों तक था या फिर व्यवहार तक, उसकी परीक्षा तब होगी कि हमने कह तो दिया शब्दों से कि ये आपका ही घर है, अब जब उनका घर है तो उनकी चीज़ें वो लेकर के जा रहे हैं, आपको क्या दिक्कत हो रही है, आप तो उस घर के चौकीदार ठहरे। क्योंकि आपने किसी सामने वाले को कह दिया कि ये इसको अप, आप अपना ही घर समझिए, तो वो वैसा ही व्यवहार करेगा, वैसा ही अधिकार समझेगा जैसा अपने घर में समझता था। और आपके घर की टीवी वो ले जाके बेच दे तो आप मानेंगे? नहीं मान सकते। क्यों? क्योंकि ये जो कहने की बात है हमने दिल से नहीं कही थी।
और जहाँ तक जीव के अहम का सवाल है, जहाँ तक जीव के स्थूल और सूक्ष्म विकारों का सवाल है, जब तक वे विकार समाप्त नहीं होंगे तब तक हम उस भाव से भी दूर नहीं होंगे कि ये मेरा है, ये पराये का है, ये किसी और का है। और जब तक हम उस भाव से ऊपर नहीं उठ सकते तब तक हम अर्श तुम्हारा मेरा दिल है केवल पढ़ते पढ़ाते सुनते सुनाते ही रहेंगे, लेकिन उस भावना तक हम नहीं पहुंच पाएंगे। ये तो इंद्रावती जी का कथन है। हम ऐसा कब कह पाएंगे कि हमारा जो दिल है वो आपका घर है? जैसे मैंने मेहमान का उदाहरण दिया, उसी उदाहरण को थोड़ा सा हम पीछे जा कर के देखते हैं। आपके घर में यदि किसी मेहमान को लाना हो, अभी जैसे दशहरे का समय चल रहा है, दशहरा में या दिवाली में, किसी भी पर्व में, किसी उत्सव में आपके घर में आपको पता है मेहमान आने वाले हैं, तो आप क्या करते हैं? सबसे पहले घर की सफाई करते हैं। विशेष रूप से दिवाली में पूरी, पूरे घर की सफाई होती है। किसके लिए? कोई सामान्य सा व्यक्ति आने वाला है इस संसार का, हमारा एक सामान्य रिश्तेदार आने वाला है, उसके लिए हम अपने पूरे घर की सफाई करते हैं। तो सोचिए कि जो इस संपूर्ण ब्रह्मांड का स्वामी है, जिसको हम प्रियतम कहते हैं, प्रियतम शब्द कहना और प्रियतम को प्रियतम समझना, इन दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। क्योंकि प्रियतम का मतलब क्या होता है? सुपरलेटिव डिग्री है ये। सुपरलेटिव डिग्री का मतलब ये है, एक तो होता है प्रिय, प्रिय मतलब प्यारा, प्रियतर मतलब उससे भी प्यारा, और प्रियतम का मतलब सबसे प्यारा, उससे प्यारा कोई हो ही नहीं सकता। जब हमने राज्य को प्रियतम कहा तो इसका मतलब ये हुआ कि वो हमारे जीवन में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, उससे अधिक महत्वपूर्ण और कोई हो ही नहीं सकता। तो सोचिए कि एक सामान्य कीमत वाले व्यक्ति के लिए, एक सामान्य इज्जत वाले व्यक्ति के लिए, एक सामान्य प्रिय व्यक्ति के लिए भी हम अपने घर की सफाई करते हैं। तो जिस प्रियतम परब्रह्म अक्षरातीत धामधनी श्री राज जी को हमें अपने हृदय में बसाना है, तो क्या हमें हमारे दिल की शुद्धि की आवश्यकता नहीं पड़ेगी? जब तक हम अपने हृदय रूपी धाम को शुद्ध नहीं करेंगे, जब तक हम अपने हृदय रूपी घर को वास्तव में अर्श नहीं बनाएंगे, एक सुनने में कठोर लगेगा, लेकिन क्या करें, एक कहावत कही जाती है कि औषधि और उपदेश दोनों कड़वे होते हैं। कई बार कड़वी बातें कहनी पड़ती हैं।
देखिए, एक जब घर में ना बच्चा गंदगी फैलाता है कमरे में, सामान इधर उधर बिखरा होता है, सफाई नहीं की होती है, तो माँ डांटती है बेटे को, बच्चों को, और क्या कह के डांटती है कि जब जानवर भी बैठता है ना किसी जगह पर तो पूंछ से वो जगह को साफ करके बैठता है। अब सोचिए, जानवर अपने बैठने की जगह को साफ रखता है तो इंसान भी साफ रखेगा, ठीक है। अब सोचिए कि मनुष्य को अपने बैठने की जगह साफ चाहिए तो जिस परब्रह्म को हृदय में बसाना है, अब हम उसे बुला रहे हैं कि आप हमारे हृदय रूपी घर में आ जाइए, तो उसके सफाई की आवश्यकता पड़ेगी कि नहीं। एक माता थी, वो रोज सत्संग सुनने जाती थी और भावुक भी थी, लेकिन मन में कहीं ना कहीं विकार घर किए हुए होते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही कहा दो तरह के विकार हैं, एक स्थूल विकार, एक सूक्ष्म विकार। स्थूल विकार का मतलब है कि वे विकार जो सबको दिखाई पड़ते हैं। जैसे मान लीजिए कि मुझे क्रोध आता है, मैं गुस्से में किसी को डांट देता हूं, गाली देता हूं, मेरे ये विकार सबको दिखाई पड़ेंगे। लेकिन मेरा क्रोध अंदर ही अंदर है, मैं किसी को डांटता तो नहीं हूं, लेकिन उसके सामने ना सही, लेकिन उसके न रहने पर मैं अंदर ही अंदर अगर किसी को, किसी के लिए कुचक्र रच रहा हूं तो ये सूक्ष्म विकार हो गए। और स्थूल विकार से सूक्ष्म विकार और ज्यादा घातक होते हैं। तो दो तरह के विकार हैं। उस माता के अंदर कहीं ना कहीं स्थूल और सूक्ष्म दोनों प्रकार के विकार थे। तो उसने एक दिन किसी साधु, जो साधु उसके यहाँ भिक्षा मांगने के लिए आए हुए थे, उससे पूछा कि महात्मा जी, मैं रोज सत्संग सुनने भी जाती हूँ और मैं दान पुण्य इत्यादि भी बहुत करती हूँ, लेकिन मुझे परमात्मा की अनुभूति क्यों नहीं होती है? तो साधु ने कहा कि अच्छा ठीक है, आपको यदि इस सवाल का जवाब चाहिए तो मैं कल आऊँगा आपके पास, और आप, मैं आऊँगा तो कुछ ना कुछ दान में तो दोगी ही, तो दान में देने के लिए खीर बनाना। उस माता ने कहा ठीक है। अगले दिन निश्चित समय पर महात्मा जी पहुंचे। तो उस माता ने कहा कि अच्छा, पहले मेरे सवालों का जवाब दीजिए। साधु ने कहा कि नहीं, कोई बात नहीं, तुम पहले मुझे खीर दो, उसके बाद मैं तुम्हें जवाब दूंगा। उन्होंने अपना पात्र दिया, भिक्षा पात्र जो था वो दे दिया। माता अंदर लेकर के गई, खीर डालने वाली होती तो उसने देखा कि उसमें तो अंदर गोबर पड़ा हुआ है उस बर्तन में।
उसने महात्मा जी को कुछ कहा नहीं, ले जा करके उस बर्तन को बहुत अच्छे से धो दिया दो तीन बार ताकि उसकी गंध ना आए, और उसके बाद खीर डाल के दे दिया। महात्मा जी ने वो पात्र लिया और चलते बने, कोई जवाब नहीं दिया पहले प्रश्न का। तो वो महिला पीछे से आवाज़ देती है कि महात्मा जी आपने मेरे सवालों का जवाब तो दिया नहीं। महात्मा जी ने कहा कि मैंने जवाब तो दे दिया। बोले कैसे? महात्मा जी कहते हैं कि देखो ये एक सामान्य खीर है, इसकी कोई इज्जत नहीं है। वैसे अन्न की इज्जत है, लेकिन परब्रह्म की तुलना में वो खीर क्या है। कहते हैं कि ये खीर डालने के लिए भी तुम इस बर्तन को साफ कर रही हो अगर, तो परब्रह्म को अपने हृदय में रखने के लिए उस हृदय रूपी पात्र को साफ करने की आवश्यकता होती है। हम वाणी में कहते हैं ना, केसरी दूध न रहे रज मात्र, बिना उत्तम कनक जो पात्र। केसरी शेरनी का जो दूध है वह सोने के पात्र के बिना और कहीं रख नहीं सकते। ऐसा नहीं है कि उसमें कोई ऐसे पदार्थ होते हैं कि दूसरे बर्तन में डालने पर छेद हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। केसरी सिंहनी का जो दूध है उसका महत्व इतना है, उसकी कीमत इतनी है कि उसको हर जगह पर रखना नहीं चाहिए, हर छोटे मोटे पात्र में रखना नहीं चाहिए। उसकी कीमत के लिए ऐसा कहा जाता है कि उसको सोने के बर्तन में, सोने के पात्र में रखना चाहिए। अब सोचिए कि हम अब तक केवल कहते ही आ रहे हैं अर्श तुम्हारा मेरा दिल है। क्या हमने अपने हृदय को अर्श बनाने के काबिल बनाया है? हमारे हृदय में काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष इत्यादि अनेकों विकार हैं। किसी के अंदर कम है, किसी के अंदर ज़्यादा है। किसी के अंदर हो सकता है एक विकार होगा तो किसी में दो होंगे, किसी में छः के छः विकार होंगे। और ये तो मैं एक समझने के लिए सरल शब्दों का प्रयोग कर रहा हूँ कि किसी में एक या दो होंगे। वैसे सभी विकार एक दूसरे से जुड़े होते हैं। अगर किसी में काम रूपी विकार है तो क्रोध भी अवश्य होगा। क्यों? क्योंकि जिसके अंदर मान लीजिए काम मतलब कामना, इच्छा, इच्छा है अगर, तो इच्छा की पूर्ति न हो, न होने पर क्रोध आना स्वाभाविक है। काम के साथ क्रोध जुड़ा है। जो उस इच्छा की पूर्ति कर देता है उस व्यक्ति के प्रति, उस वस्तु या उस स्थान के प्रति मोह होना भी स्वाभाविक है। हो गया। जिस वस्तु के प्रति मोह है उसकी प्राप्ति हो जाती है तो उसको कोई ले न जा सके, उसका केवल उप, उपयोग मैं करूं, इसके लिए लोभ भी होगा। उस वस्तु की प्राप्ति हो जाएगी तो मेरे पास ये वस्तु है, इस वस्तु का अहंकार भी होगा। और अगर वो वस्तु किसी दूसरे के पास भी है तो उससे ईर्ष्या भी होगी।
है ना, और उससे द्वेष भी होगा। तो एक विकार के साथ सभी विकार जुड़े हुए हैं। एक के साथ, जैसे एक डायबिटीज बीमारी है ना, उस डायबिटीज के साथ में दूसरी बहुत सारी बीमारियां फ्री में मिलती है। इसी तरह से ये विकार भी ऐसे हैं कि एक विकार के साथ में बाकी पांच विकार फ्री में मिलते हैं। इसलिए छह के छह विकार सबके अंदर होते हैं। हाँ, किसी के अंदर कोई विकार ज़्यादा होगा, किसी के अंदर कोई और विकार, कोई किसी के अंदर क्रोध का विकार ज़्यादा होता है, किसी के अंदर लोभ का, किसी के अंदर मोह का, लेकिन सबके अंदर होते हैं। और जब तक इन विकारों को हम अपने हृदय से नहीं निकालेंगे तब तक हम ये नहीं कह सकते कि अर्श तुम्हारा मेरा दिल है। अब सवाल ये होता है कि परेशानी तो बता दी कि दिक्कत ये है, बीमारी बता दी कि आपके अंदर दिक्कत है, अब दवाई क्या है इस चीज़ का, इलाज क्या है? क्योंकि परेशानी का केवल पता लगने से इलाज नहीं हो सकता, उसके लिए तो समाधान अलग से चाहिए। अब समाधान क्या है कि चाहे कैसा भी विकार हो, अभी आप में से जितने लोग बैठे हैं, या चाहे वो सुनने वाले हों चाहे सुनाने वाले, सबके अंदर जैसा कि मैंने पहले ही कहा विकार हैं। लेकिन अभी जब तक आप चर्चा सुन रहे हैं तब तक आपको किसी के प्रति क्रोध आ रहा है? नहीं। कोई मोह आ रहा है, किसी के प्रति आसक्ति हो रही है, लोभ है, ईर्ष्या द्वेष कुछ नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि मन का काम क्या है, मन की एक खूबी है, विशेषता। चाहे आप इसको खूबी समझिए, चाहे आप इसको खामी अर्थात कमी समझिए, कि ये एक समय में एक ही काम कर सकता है। ये खूबी भी है और खामी भी है। खामी कैसे? कि अगर माया की तरफ लग गया तो माया का के तरफ ही लगेगा, और अगर राज्य की तरफ लग गया तो राज्य की तरफ ही लगेगा। एक ही समय में वो माया और राज्य दोनों में नहीं रह सकता। ये मन की खूबी है। इसलिए तो वाणी में कहा, अर्श लो या दुनिया दो पाइए ना एक ठौर। अब देखिए, अभी तक हम राज्य की बातें सुन रहे हैं, राज्य से संबंधित बातें सुन रहे हैं, तो अब तक हमारे मन में काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष नहीं आ रहे हैं। सोचिए, केवल बातें सुनने में इतना फर्क है, तो जिस दिन हम राज्य से प्रेम करेंगे, राज्य से यदि प्रेम हो जाए, अब सोचिए कि बातें सुनने में इतना आनंद आ रहा है कि कोई विकार हमारे मन में नहीं आ रहे, तो जिस दिन प्रेम रूपी प्रकाश हमारे हृदय में प्रकाशित हो जाएगा। मान लीजिए रात का अंधेरा है, अभी तो सुबह चर्चा हो रही है, रात का अंधेरा घना हो तो उस अंधकार को दूर करने के लिए आप क्या करेंगे? अंधेरे को धक्का लगाएंगे? झाड़ू पोछा लगा के अंधेरा बाहर नहीं निकाल सकते, हाँ? वैक्यूम करके भी बाहर नहीं निकाल सकते, अंधेरा अंधेरा ही रहेगा। उसके लिए क्या करना पड़ेगा?
बल्ब लगाए हैं तो स्विच ऑन करना पड़ेगा। अच्छा, स्विच ऑन करने के बाद उस अंधेरे को बाहर निकालने में कितनी मेहनत करनी पड़ती है? कुछ नहीं, पूरा मेहनत किसमें करना है? स्विच ऑन करने में, ठीक है, या फिर उस स्विच बोर्ड तक करंट लाने में। दो चीज़ों में मेहनत है। अब सोचिए कि वाणी हमें मिली है, ज्ञान हमें मिला है। हम तारतम्य जब ग्रहण करते हैं, तारतम्य का मतलब क्या होता है? संबंध स्थापित करना। इसका मतलब कनेक्शन तो मिल गया है, ठीक है, सिर्फ स्विच ऑन करने की ज़रूरत है। और एक जो स्विच है, जैसा मन है, ठीक है, जैसा कि मैंने कहा कि मन एक समय में एक ही काम कर सकता है, स्विच भी एक समय में एक ही काम कर सकता है, या तो वो ऑन रहेगा या वो ऑफ रहेगा, या आप राज्य की तरफ जा सकते हैं या आप माया की तरफ जा सकते हैं। हमें ऑन करने का मतलब है कि हम अपने मन में प्रेम बसा लें। जिस समय हम अपने मन में प्रेम को बसा लेंगे, जब तक हमारे हृदय में प्रेम है तब तक क्रोध नहीं आ सकता। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार सब उस समय के लिए चले जाएंगे। और एक बार के लिए हमने स्विच ऑन कर लिया तो प्रकाशित हो गया, और एक बार प्रकाशित हो जाने के पश्चात अब और कोई अलग से एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, अब अलग से प्रयास करने की ज़रूरत नहीं है। पूरा का पूरा प्रयास है हमारा स्विच ऑन करने में। वहाँ तक जाने में थोड़ी बाधा है, और वो बाधाएं ये है कि रात के समय में अगर हमें स्विच ऑन करना पड़े, आपको पता है कि स्विच बोर्ड वहाँ पर है, मैंने बता दिया, ठीक है, रात का अंधेरा है, सब यहाँ पर बैठे हुए हैं, मैंने कह दिया कि स्विच बोर्ड वहाँ पर लगा हुआ है, अंधेरा है। अब इस अंधेरे में आपके मन में ये दुविधा आई कि स्विच बोर्ड है कि नहीं, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो ये हो गई दुविधा, माया। अब मान लीजिए विश्वास कर भी लिया कि अच्छा मान लेते हैं कि स्विच बोर्ड वहां पर है, तब तक भी अंधेरे को चीर करके, मतलब अंधेरे में कहीं टकराते हुए भी जाना पड़ सकता है, क्योंकि कहाँ कुर्सी है, कहाँ कैमरे का स्टैंड है, कहाँ कोई बंदा बैठा हुआ है, कुछ पता नहीं। हाँ, बस जितनी बाधाएं हैं स्विच बोर्ड तक पहुंचने तक की है, उसके बाद का जो रास्ता है वो सरल ही सरल है। इसीलिए अब सारी बातें भी हमारे समझ में आ गई कि राज्य का जो धाम है वो हमारा दिल है। हमारे हृदय रूपी धाम को विकारों से मुक्त करने की आवश्यकता है, ये बात भी समझ में आई, और विकारों से मुक्त कैसे किया जा सकता है ये बात भी समझ में आई। अब इसके बाद भी अगर हम उस बात पर अनुसरण नहीं कर सकते, उस ज्ञान को हम आत्मसात नहीं कर सकते, तो फिर अगले वाले 2022 की शरद पूर्णिमा में भी बैठ करके यही चर्चा सुन रहे होंगे।
बाईस के बाद बत्तीस, बयालीस, बावन जब तक जीवित हैं तब तक यदि हम पूरे दिन रात चौबीसों घंटे भी ब्रह्मवाणी की चर्चा सुनते रहें तब भी कोई लाभ नहीं होगा। वाणी का लाभ कब है? ज्ञान का लाभ कब है? जब हम उसको आत्मसात करें। हम बार बार कहते हैं कि कदी कहनी कहीं मुख से बिन रहनी न होवे काम, रहनी रूह पहुँचा वहीं कहनी लग रही चाम। अब तक हमारा ये अर्श तुम्हारा मेरा दिल है केवल मुख से कहने तक ही सीमित है। अपने हृदय पर हाथ रख करके कोई कह सकता है हम में से कि हमने अपने दिल को अर्श कहलाने के लायक बनाया है? नहीं कह सकते। तो इसीलिए हमारी जागृति नहीं हो पा रही है। हमारा पूरा का पूरा प्रयास कैसे रहता है कि अभी भी हम पन्ना पहुंचे हैं। पन्ना की जो धरती है, एक तो हम इसको पवित्र नगरी कहते हैं, इसके कई कारण हैं। उन सभी कारणों की व्याख्या मैं नहीं कर रहा क्योंकि वो सब तो आप जानते ही हैं लगभग लगभग, और आगे आने वाले दिनों में चर्चा होती ही रहेगी और कोई ना कोई आकर के आपको पन्ना की महिमा के विषय में बताते रहेंगे। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पन्ना को हम तपोभूमि कहते हैं, और यहाँ आने के बाद भी हम क्या करें, तपोभूमि का मतलब तप की भूमि है ना। तप किसको कहते हैं? कोई कह सकता है तपस्या किसको कहते हैं? हाथ ऐसे खड़े करके रहना नहीं। तपस्या की परिभाषा बताते हुए हमारी भारतीय पद्धति, भारतीय धर्म ग्रंथ कहते हैं द्वंद्वम सहनम तपः। द्वंद्व का मतलब है सुख दुख लाभ हानि जय पराजय, इन सबको समान रूप से देखते हुए सहन करने की जो प्रवृत्ति है उसको तप कहते हैं। लेकिन पन्ना में आने के बाद भी जब हम राज्य को प्रणाम करने के लिए जाते हैं, गुम्मट जी, बंगला जी या बाईजी महारानी मंदिर, Satguru मंदिर, चोपड़ा जी, जहाँ भी जाते हैं, हम राज्य से क्या मांगते हैं कि राज्य हमें दुख ना मिले, माया की परेशानी हमें ना मिले, हमें जो जो भी कष्ट आ रहे हैं वो कष्ट समाप्त कर दीजिए, हमें ये नौकरी लगा दीजिए, हमा-, हमें जॉब मिल जाए या हमारा बिजनेस चल जाए। हम राज्य के पास आकर के राज्य को नहीं मांग रहे हैं और मुख से कह रहे हैं अर्श तुम्हारा मेरा दिल है। एक तरफ हम कहते हैं तुम आए सब आइयाँ, और उस सब के अतिरिक्त हम बाकी सब मांग रहे हैं। जब राज्य को हमने हृदय में बसा लिया और कह दिया कि आपके आने के बाद तुम आए सब आइयाँ, दुख गया सब दूर, हम दुख को दूर करने के लिए दूसरे सारे प्रयास कर रहे हैं, लेकिन जो पहला चरण हमें पुकार रहा है कि तुम आए सब आइयाँ, उस एक चरण को अगर हमने सिद्ध कर लिया, कहते ना, किसी साधु ने कहा एक साधे सब सधे, सब साधे सब जाए। यदि हमने एक को पकड़ लिया तो तुम आए सब आइयां सिद्ध हो गया, लेकिन बाकी सबको यदि हमने पकड़ना चाहा तो हम उस एक को भी नहीं पकड़ पाएंगे। अब आगे कहते हैं, सेज बिछाई रुच रुच के। रुच का अर्थ क्या होता है? पसंद करना। ठीक है, जो चीज हमें प्रिय हो वही उसी को तो हम पसंद करते हैं। कहते हैं सेज बिछाई रुच रुच के, हमें हमने पसंद कर करके छांट छांट करके आपके लिए सैया तैयार की है। सैया तैयार करने का मतलब क्या है कि सैया तैयार करने में लगता है पलंग, गद्दा, फिर चद्दर। हृदय रूपी पलंग है, उसमें दृढ़ ईमान रूपी गद्दा है और प्रेम रूपी चादर उसमें बिछाई हुई है। इसमें रुच रुच के जो शब्द है ना, उसमें बहुत गहरा भाव छिपा है। हम एक लोक व्यवहार में एक चीज सिखाई जाती है। मैं जब छोटा था, थोड़ा बहुत जब थोड़े बहुत पढ़ाई की स्कूल में, तो ये चीज़ सिखाई जाती थी कि हम दूसरों से वैसा ही व्यवहार करें जैसा हम उनसे चाहते हैं। अब जब हम राज्य को अपने हृदय में बसाना चाहते हैं तो हमें व्यवहार भी वैसा ही करना पड़ेगा। उस बात को यहाँ पर रुच रुच के शब्द से कहा गया है कि सेज बिछाई रुच रुच के, जब हम चाहते हैं कि राज्य हमारे हृदय में विराजमान हो जाए। इंद्रावती जी ने तो पूरा कर लिया, ये तो सागर की बात है। खटरी तुम्हें ही उन्होंने साफ शब्दों में कह दिया कि धामधनी, मेरे हृदय रूपी पिंजरे में मैंने आपको तोता बना करके रखा हुआ है और मैं आपको प्रेम के अंगूर खिला रही हूं। तो राज्य उनके हृदय में विराजमान हैं। यहां पर वो जब कह रही हैं कि तुम आए करो आराम, तो इसका मतलब ये नहीं कि राज्य इंद्रावती जी के हृदय धाम से निकल करके कहीं और गए हुए हैं या हमारे हृदय धाम में विराजमान नहीं है, हमें राज्य को इनविटेशन कार्ड छाप करके फिर दे करके लाने की आवश्यकता, ऐसा नहीं है। हमारे हृदय में तो वह पल पल विराजमान है, लेकिन जिस दिन हमें उस बात की अनुभूति हो जाएगी, दो चीजें हैं, राज्य का अनुभव होना और राज्य हमारे दिल में है इसका अनुभव होना, दोनों अलग-अलग स्तर की बात है। पहले राज्य हमारे हृदय में विराजमान है, इस बात का हमें अनुभव करना पड़ेगा, और जिस दिन ये हम अनुभव करने लग जाएंगे उस दिन विकार समाप्त। क्योंकि सोचिए कि जहां हमने ये मान लिया कि राज जी हमें पल पल देख रहे हैं, तो हमारे अंदर कोई विकार कैसे आ सकता है। एक उदाहरण, शायद आप में से ऐसा कोई नहीं होगा जिसने ये उदाहरण न सुना हो कि एक गुरु के दो शिष्य थे। उन्होंने अपने शिष्य की परीक्षा लेने के लिए दोनों शिष्यों को कोई मिठाई दी और कहा कि ऐसे जगह पर जाकर के इसको खाना जहां तुम्हें कोई ना देख रहा हो। एक शिष्य गया कुटिया के पीछे, इधर उधर देखा, कोई था नहीं, खा लिया। दूसरा शिष्य गया, जगह ढूंढ रहा है कि एकांत जगह ऐसी कौन सी है। जगह ढूंढते ढूंढते जंगल में पहुंचा तो लगता है कि यहाँ कोई ना कोई चिड़िया मुझे देख रही होगी, ये वो बहुत कुछ सोचता रहा। घोर घने जंगल में अंदर तक प्रवेश किया, तब लगा कि अब यहाँ पर कोई नहीं आ सकता। फिर उसके मन में अचानक विचार आया कि और कोई देख रहा हो ना देख रहा हो, लेकिन हमारे गुरुजी ने सिखाया है कि परमात्मा तो हमेशा हमें देख रहे होते हैं, तो मैं इसको कैसे खा सकता हूँ। वो वापस आ गया। अब सोचिए कि जिस दिन हमने ये मान लिया कि राज्य हमारे निकट हैं पल पल, तो उस दिन दो बात हो जाएगी। एक, हमारा ईमान उन, उन पर दृढ़ हो जाएगा, कैसी भी परिस्थिति कैसी भी परेशानी आएगी, हमें ये आभास रहेगा कि राज्य हमारे निकट हैं पल पल, तो हमारा ईमान दृढ़ होगा। और दूसरा, हम विकारों से बचे रहेंगे, क्योंकि कोई भी विकार मन में अगर एक पल के लिए आता भी है तब भी हम तुरंत उस विकार को भगाएंगे कि नहीं, राज्य हमारे हृदय में है, और जिस हृदय में राज्य है उस हृदय रूपी घर में हम इन विकार रूपी कचरे को घुसने नहीं दे सकते। तो ये दो चीज़ें हो जाएंगी। इसीलिए यदि हम ये मान लेंगे जिस दिन कि हमारे हृदय में राज्य हैं, तो उसके लिए क्या करना होगा? कहते हैं सेज बिछाई रुच रुच के, हम जैसा राज्य से प्रेम चाहते हैं वैसा ही हमें राज्य को प्रेम देना पड़ेगा। तो उसी तरह से दृढ़ ईमान और प्रेम रूपी बिस्तर और चादर से अपने हृदय रूपी पलंग को तैयार करना होगा। और आगे कह रही हैं यही तुम्हारा विश्राम। अब जहां प्रेम है, क्या कहते हैं हम, प्रेम ब्रह्म दो एक है, ये दो दुनिया में ना है, दुनिया में तो नहीं है, कहाँ है? क्या कहते हैं हम, प्रेम न बारी उपजे, प्रेम न हाट बिकाए। प्रेम दुनिया में तो नहीं मिल सकती, लेकिन ब्रह्म मुनियों के, ब्रह्म सृष्टियों के हृदय में तो है। और जहाँ प्रेम है, कहते हैं प्रेम ब्रह्म दो एक है, तो वहाँ ब्रह्म भी होगा। तब जाकर के कहा जा सकेगा हमारे द्वारा कि यही तुम्हारा विश्राम, हमारे हृदय में ही आपको विश्राम करना है, आराम करना है। और हम, हमारे हृदय में जो प्रेम है उस प्रेम का आपको रसपान करना है। और जिस दिन ये स्थिति हो जाएगी, केवल मानने की बात नहीं है, जब मान रहे हैं वो थोड़ी नीचे की स्थिति है, और जब ये अवस्था आ जाएगी कि राज्य को हम हमारे हृदय रूपी बिस्तर पर, अर्श पर, धाम पर बैठा करके हम उनको अपना प्रेम दे रहे हैं, तो उस दिन क्या होगा, जो हमने राज्य से वादा किया था ना कि राज्य हम आपके आशिक हैं, क्योंकि आशिक का मतलब क्या होता है, जो प्रेम करने वाला। अब तक हम राज्य से मांग रहे हैं प्रेम, और जब हमने राज्य को अपने हृदय में बसाया और हम उनको प्रेम कर रहे हैं तो वो हमारे माशुक होंगे। और उस अवस्था में जैसा कि इंद्रावती जी ने कहा, माशुक तुम्हारी अंगना, तुम अंगना के माशुक। उनसे जब हम प्रेम लेंगे तो हम माशुक होंगे, और हम उन्हें जब प्रेम करेंगे तो वो माशुक होंगे। तो दोनों एक दूसरे के अरस परस होंगे, और वह ही प्रेम की उच्चतम पराकाष्ठा है। बस वहाँ तक पहुँचने के लिए उस स्विच को ऑन करने की आवश्यकता है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा, और चर्चा समाप्त करने से पहले भी मैं ये बात फिर से दोहराना चाहूँगा, क्योंकि साइकोलॉजिकल इफेक्ट ये है कि एक तो सबसे पहले जो बात कही है वो याद रहती है, और जो सबसे बाद में कही वो बात याद रहती है। इसलिए जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो मैं फिर से दोबारा दोहराऊंगा कि पूरा का पूरा परिश्रम हमें उस स्विच को ऑन करने में लगाना है। और जो मन है, जैसा कि मैंने कहा कि मन एक बार में एक ही काम कर सकता है, और इस चीज़ का फ़ायदा लेना है। दुनिया में क्या कहते हैं, गोपियों ने कहा उद्धव जी को कि उद्धव मन न भय दस बीस, एक हुतो सो गयो श्याम संग, कौन भजे जगदीश। एक मन था वह भी श्याम के साथ, कृष्ण जी के साथ में चला गया है। उन्होंने तो खैर किसी और भाव में कहा था। अब यदि हम उस भाव को अपने ऊपर घटाएं तो जब हमने मन राज्य को दे दिया, दिल हमने राज्य को दे दिया, जब ये कह दिया कि ये दिल आपका घर है, तो उस दिल, दिल में दूसरे को कैसे बैठने दे सकते हैं। एक बच्चों वाली जो घटना है उससे मैं एक बता दूं। जैसे स्कूल लाइफ में सभी कभी ना कभी स्कूल तो गए होंगे। स्कूल में एक फ्रेंड सर्कल होता है, दोस्तों की मंडली, मित्र मंडली। अब मान लीजिए कि जो सबसे नज़दीकी मित्रों की जो टोली होगी, उस टोली में उनमें से कोई एक ऐसा मित्र है जिसका किसी और नए मित्र के साथ में मित्रता हो जाती है, लेकिन उस नए मित्र को दूसरे लोग अगर पसंद नहीं करते हैं तो उस टोली में किसी भी कीमत पर उस नए मित्र को आने नहीं देते। जो एक फ्रेंड सर्कल होता है, क्लोज फ्रेंड सर्कल होता है, उसमें किसी नए बंदे को आने नहीं देते। सोचे कि संसार के लोग इतने पॉजिटिव हो सकते हैं, तो हमारा जो प्राणेश्वर है वो तो सबसे ज़्यादा पॉजिटिव है। जब हमने उसको अपना दिल दे दिया तो हमारे दिल में वो किसी और विकार को आने कैसे दे सकता है। सोचिए। इस चीज़ को मैं बार बार जो जिनसे मैं राज्य के विषय में, वाणी के विषय में थोड़ी ज़्यादा बातें होती हैं, उनको मैं बार बार कहता हूँ। देखिए, लालदास जी श्री जी की पहचान करने के बाद भी माया छूट नहीं पा रही थी। तो देखा कि मेरी अंगना होकर के अभी भी माया में है। तो पॉजिटिवनेस उनका इतना ज्यादा है कि निन्यानबे जहाज डूबा दिए उन्होंने और कहा कि अब जा, अब कहाँ आना है, वापस तो मेरे पास ही आना है ना। तो जो जो भी बंधन होंगे, एक बार के लिए यदि हमने अपना दिल दे दिया राज्य को, तो वो सारे बंधन फिर राज्य ही छुड़ाते जाएंगे, फिर आगे हमें और कुछ करने की आवश्यकता नहीं होगी। इसलिए मेरी सभी सुंदर साथ से यही प्रार्थना है, जो यहाँ पर बैठ कर के चर्चा सुन रहे हैं या जो भविष्य में विभिन्न सोशल नेटवर्किंग साइट्स के माध्यम से सुनने वाले हैं, कि हम अपना दिल राज्य को दें, हम अपना पूरा का पूरा परिश्रम इस मन रूपी स्विच को ऑन करके राज्य की तरफ लगाने में करें, तो हमारे मन रूपी, हृदय रूपी प्रकोष्ठ में, कमरे में, धाम में, अर्श में जो अंधेरा है वो अंधेरा समाप्त होगा और हमारे हृदय में जो प्रियतम की छवि पहले से ही विराजमान है उस उजाले में हम उनको देख पाएंगे। तभी हमारी आत्मजागृति संभव होगी। और जब सभी सुंदर साथ की आत्मजागृति होगी, इसी को तो कहते हैं ना जागनी रास। क्या कहा है, खेलसी रास मिल जागनी छत्तीस हजार सैयन। तो छत्तीस हजार का आंकड़ा तो अब तक पूरा नहीं हुआ है, तो जागनी रास ऐसे नहीं हो सकता। अभी पांच दिन के बाद में सब डांडिया खेलेंगे, गरबा खेलेंगे, उसको जागनी रास नहीं कहा जाएगा। जागनी रास का तात्पर्य है आप अपने हृदय में ही राज्य से प्रेम का आनंद उठाइए, प्रेम के आनंद का लाभ उठाइए, वो जागनी रास होगी। और उसके लिए हमारे हृदय रूपी धाम में राज्य को विराजमान करना जरूरी है। इतना ही कहते हुए मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। प्रणाम।